दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन अकॉर्डिंग टू द पेपर कहता ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने पर चौदह हजार की राशि एक निश्चित वार्षिक दर से दो वर्षों में इतना हो जाती है। यहां तक अभी ये पहला क्वेश्चन है। हाँ, क्वेश्चन के अंदर डबल क्वेश्चन, यानी प्रिंसिपल हमें दिया गया है चौदह हजार और अमाउंट दिया गया है हमको अठारह हजार पांच सौ पंद्रह। दोस्तों बहुत संयम से देखो, इसको भाग दो, सात से भाग दोगे तो ये दो हजार आएगा, क्योंकि सात से भाग दो, सात दूनी चौदह, अब ये आ गया पैंतालीस, सक्षंग बयालीस होता है, फिर आया इकतीस, इकतीस सात चौक अट्ठाईस होता है, और फिर पैंतीस, तो ये टू सिक्स फोर फाइव आ गया। अभी ये और कटेगा मेरे प्यारे दोस्तों, पांच से ये गया चार सौ बार, पांच से काटो, पांच से, और ये पांच सौ उनतीस बार। देखा जाए इनके बीच में जो खेला है वो दो बरस का है, दो बरस का है तो स्क्वायर रूट लोगे, यानी बीस रुपए की चीज अगर इक्कीस हो जाती है, बीस की चीज इक्कीस नहीं ट्वेंटी थ्री हो जाती है, तो दोनों का अंतर तीन, प्रिंसिपल पे ही आपको मिलेगा इंटू हंड्रेड, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट पंद्रह परसेंट पर एनम आ गया। प्यारे दोस्तों पहले तो इतना सॉल्व करना होगा सिर्फ रेट निकालने के लिए। क्वेश्चन सारे अच्छे हैं, धैर्य रखो। अब आगे की बात कहता है कि ब्याज प्रति आठ माह में चक्रवृद्धि ब्याज हो। कहीं ना कहीं आपने लेवल फोर और लेवल सिक्स में एट मंथली वाले क्वेश्चन देखे थे, ये सेम उसी पैटर्न पे आ गया। अब ध्यान देना, हमारा रेट है पंद्रह परसेंट पर एनम, टाइम हमारा टू ईयर का ही है जो कि दिया गया है। अब हमसे यहां कहता है कि रेट हमारा एट मंथली हो, आठ माह वाला। सभी को मालूम है, हमने बताया था कि यहां बारह बटा आठ का ऐसे गुणा करोगे और ऊपर वाले में उल्टा आठ बटा बारह का। ये हमारा कहीं ना कहीं दो से ये गया चार बार, ये तीन बरस वाला खेला हो गया, यानी थ्री ईयर का। और यहां देखा जाए पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस डिवाइड बाय बारह यानी दस परसेंट आएगा।
यानी जो क्वेश्चन हमारा ईयरली बेसिस पे टू ईयर का था, वही क्वेश्चन हमारा एट मंथली बेसिस पे थ्री ईयर में कन्वर्ट हो गया और रेट पंद्रह की जगह दस परसेंट हो गया। बहुत प्यारा क्वेश्चन। अब हमसे कहता है भैया समान राशि पर समान ब्याज में समान दर से प्राप्त होने वाला चक्रवृद्धि ब्याज राशि हमारे पास क्या है? देखो राशि हमारे पास चौदह हजार है। यहां देखो रेट आया दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब एक बटा दस, दस परसेंट मतलब एक बटा दस, यानी दस की चीज ग्यारह हो रही है। तीन साल है तो क्यूब कर दो, यानी हजार रुपए लगाओगे वन थ्री थ्री वन पाओगे, यानी ब्याज में जो पाओगे वो थ्री थ्री वन पाओगे। दोस्तों आपको जो प्रिंसिपल गिवन है वो चौदह हजार गिवन है, यानी यहां चौदह का गुणा होगा, इस वैल्यू में भी चौदह का गुणा होगा। चौदह वन जा चौदह हासिल एक, बयालीस एक तिरालीस हासिल चार, बयालीस तीन पैंतालीस, नहीं हासिल चार, बयालीस चार छियालीस। Four six three four is the right answer of this question. चौदह एक कम चौदह, चौदह तेरह बयालीस चार हासिल, बयालीस चार छियालीस। Four six three four is the right answer of this question. प्यारे दोस्तों कहीं ना कहीं ये सेट एक वास्तव में अच्छा सेट है। ये सेट तभी सॉल्व होगा जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर देना, हजार लाइक की अरदास रहेगी। सर ऐसा क्यों? जब ये सेट कंप्लीट होगा आपको वास्तव में मालूम चल जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है एग्जाम के लिए। जी हाँ, अभी आज मालूम चलेगा। बढ़िया क्वेश्चन कहता है अविक आठ मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ता है, यदि वह उसी चाल से दौड़ना जारी रखता तो अविक चौबीस मिनट में कितने किलोमीटर की दूरी। ये एक बेसिक क्वेश्चन है। आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में अविक आठ मीटर दौड़ता है। और अगर मैं साठ सेकंड की बात करूं जिसे समाज एक मिनट कहता है, तो यहां ऐसे गुणा। और अगर मैं चौबीस मिनट की बात करूं तो चौबीस का इथे, चौबीस का उत्थे, ये हमारा पूरा एज ए मीटर में आएगा और फिर उसमें हजार से भाग देके किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। लेकिन शॉर्टकट क्या कहता है, शॉर्टकट क्या कहता है? जी हाँ, आठ चौक बत्तीस लास्ट में दो, ऑप्शन नंबर एक होगा। फिर भी आप मत मानना, मत मानना। देखो अड़छंग अड़तालीस ये चौबीस, तो चौबीस का स्क्वायर पांच सौ छिहत्तर, उसका डबल कर लो, छह दूनी बारह हासिल एक, चौदह एक पंद्रह हासिल एक, दस एक ग्यारह, एक ठो जीरो। मीटर में है, हजार से भाग दोगे किलोमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। The right answer of this question 11.52 आएगा। बहुत संयम से पढ़ाया जाएगा आज का सेशन। एक लंबवती बेलन का आयतन इतना है और त्रिज्या इतना है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है? देखो बेलन का आयतन इतना है, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर, आर स्क्वायर और एच, जो कि सत्रह सौ बानवे पाई है। हैप्पी बर्थडे। यहां से एच निकालिए, कहता बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टू पाई आर एच चाहिए हमको। टू पाई ऐसे रखो, आर की वैल्यू सोलह है, हमको एच चाहिए। आप गौर फरमाइएगा मेरे प्यारे दोस्तों, गौर फरमाइएगा, ये एच की वैल्यू सत्रह सौ बानवे अपॉन सोलह गुणे सोलह होगी, यानी सत्रह सौ बानवे अपॉन सोलह गुणे सोलह ये एच की वैल्यू होगी। बोलो हाँ। ये समाज हमसे कहता है कि प्रभु सोलह से सोलह गया, दो से ये आठ बार में गया, अब शांति से सिर्फ आठ का भाग दे दो, आठ दूनी सोलह दो बार में, फिर आठ दूनी सोलह फिर दो बार में, अरे बोलो हाँ। फिर बत्तीस आया, आठ चौका बत्तीस यानी दो सौ चौबीस और ये पाई। बिना किसी कैलकुलेशन के हमने आंसर निकाल दिया, यही इसका आंसर आएगा, two two four pi is the right answer. क्या मेरी बात आप तक पहुंच रही है? बोलो हाँ। प्यारे दोस्तों, निरंतर धीरे धीरे हम सारे सेट आपको पढ़ाते जा रहे हैं, बस आपका सिलेक्शन हो जाए। उस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके विकर्णों की लंबाई इतना है। प्यारे दोस्तों, यूथ railway की जो किताब पढ़ाई है उसमें हमने आपको पढ़ाया भी है कि जिसके विकर्णों की लंबाई यानी हमको डी वन और डी टू दिया गया और हमसे कहता है क्षेत्रफल बताओ। तो हम जानते हैं एक बटा दो दोनों विकर्णों का इंटू हमारा क्षेत्रफल होगा, एक बटा दो ऐसे अड़तालीस गुणे चौसठ।
कहते हैं कि सॉल्व करना ही पड़ेगा। दो से गया ये चौबीस बार, चौबीस का पहाड़ा मुझे आता है, चौबीस चौका छियानवे, नौ हासिल, चौबीस छक्का एक सौ चवालीस, नौ चार तेरह ऐसे, पंद्रह सौ छत्तीस इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर पंद्रह सौ छत्तीस आएगा। इजी वे से हमने इसको सॉल्व कर लिया। बोलो हाँ। अब मान लो आपको गुणा नहीं करना है, आपने कसम खा रखा है कि सर हम बिना गुणा के भी आंसर निकालना चाहते हैं, तो अड़तालीस तीन का मल्टीपल होता है। ऑप्शंस में आओ, देखो कौन सा तीन का मल्टीपल है। ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, सीधे चौथा नंबर आंसर। ये आपके अभ्यास पर और दिमाग पर डिपेंड करता है, चल जाए तो चांद तक अन्यथा शाम तक, ऐसा आपका दिमाग है। एक वर्ग का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर लंबाई और बयालीस सेंटीमीटर चौड़ाई के एक आयत के परिमाप के बराबर है। दोस्तों ये एक आयत है जिसकी लंबाई छप्पन और ये बयालीस, इसको जोड़ के दो गुना कर लो, आठ दूनी सोलह हासिल एक, पांच चार नौ और एक दस, दस दूना बीस यानी दो सौ सोलह, दो सौ छह, नहीं गलत हो गया दया, गलत हो गया, पांच चार नौ, ये अट्ठानवे है मेरे भाई, इन दोनों का योग। तो इससे जो हमारा वर्ग बनेगा उसकी सारी भुजा उनचास उनचास होंगी। अट्ठानवे का आधा उनचास उनचास, तो ये भी उनचास, ये भी उनचास, दोनों के परिमाप बराबर हो गए मेरे भाई, ये बात याद रखना। कहता है उस अर्धवृत्त का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका व्यास वर्ग की भुजा के बराबर है। दोस्तों अर्धवृत्त का परिमाप याद करो, हमने यूथ की किताब में आपको अलग से पढ़ाया हुआ है परिमाप याद करने के तरीके। जैसे ये जिसे क्वाड्रेंट कहते हैं, इसका परिमाप पच्चीस बटा सात आर होता है। जैसे ये अर्धवृत्त, इसका परिमाप छत्तीस बटा सात आर होता है। अभी एक सेट लगवाया था तो ये पूछा गया, अब ये सेट लगवा रहे तो ये पूछा गया। और भी परिमाप हमने रटवाए हैं आपको, जी हाँ। इसका परिमाप थोड़ी सेवन बाई सेवन आर भी रटवाया है।
ठीक है, तो कहता है उस अर्धवृत्त का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका व्यास वर्ग की भुजा के बराबर, यानी उनचास बराबर टू are की, यानी आर बराबर उनचास बटा दो। और अर्धवृत्त का परिमाप आपने अगर हमसे पढ़ा है, हमारे नोट्स देखे हैं, सीधे याद करवाया है छत्तीस बटा सात आर, यूथ railway की किताब से। छत्तीस बटा सात आर की वैल्यू उनचास बटा दो, दया सात से ये सात बार में गया, दो से ये अट्ठारह बार में गया, अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस is the right answer. 126 answer आ जाएगा। कैसा लगा ये क्वेश्चन? आपको बहुत बार पढ़ाया गया, याद रहे। धीरे धीरे जब आप पढ़ते जाते हैं सब कुछ आसान होता चला जाता है। आप देखिए लाइव बढ़िया क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में एक प्यारा क्वेश्चन आपके सामने, प्यारा कैलकुलेटिव। जी हाँ, दस मीटर लंबे खोखले स्टील के पाइप के आंतरिक और बाह्य व्यास इतना है, यदि पृष्ठ के एक सेंटीमीटर स्क्वायर हिस्से के पेंट करने में इतना लागत है, सभी पृष्ठों को पेंट करने की लागत क्या होगी? सबसे पहली बात आपको यह मालूम होना चाहिए कि खोखला पाइप ये है, लेकिन इसका total surface area, total surface area क्या होगा? वो two pi R one plus R two H plus two pi R one square minus R two का स्क्वायर, ये होता है। ये तो टोटल सरफेस एरिया यानी इसका संपूर्ण पृष्ठ आ गया, सभी पृष्ठों को पेंट करने की बात ये आ गई। दूसरी बात क्या है बच्चा, पूरे क्वेश्चन को सेंटीमीटर में करके चलना, एक सेंटीमीटर में इतना पैसा लगता है तो इस पूरी वैल्यू में पंद्रह पैसा यानी पॉइंट वन फाइव का इंटू कर देना, पूरी वैल्यू में पॉइंट वन फाइव का इंटू कर देना। बोलो हाँ कि सर हम कर लेंगे। और पॉइंट वन फाइव जो कि तीन का मल्टीपल होता है, एक बार देखो ऑप्शन में तीन का मल्टीपल, जी हाँ पंद्रह तीन का मल्टीपल होता है, आठ दो दस पांच पंद्रह, यहां एक बचा रहा यानी ये तीन का मल्टीपल नहीं, आठ पांच तेरह एक चौदह यानी ये भी तीन का मल्टीपल नहीं, आठ छह चौदह एक पंद्रह और आठ छह चौदह और एक पंद्रह और पंद्रह छह ये तीन का मल्टीपल है, आठ एक नौ, नौ और छह ये भी तीन का, यानी दो ऑप्शंस हमारे पास तीन के मल्टीपल आ गए। या तो ऑप्शंस नंबर वन होगा या ऑप्शंस नंबर टू होगा। यानी अब हमसे ये चाहता है कि प्रभु सॉल्व करो, करेंगे करेंगे भाई, बोल रहा है कि प्रभु सॉल्व करो तो करेंगे, सीधी सी बात है। देखो तो ऐसे पाई की वैल्यू बाईस बटा सात ऐसे, दोनों की त्रिज्याओं का योग, अब ये त्रिज्या नहीं है, त्रिज्या तो पंद्रह बटा दो और सत्रह बटा दो होगी क्योंकि ये तो व्यास है, तो पंद्रह सत्रह बत्तीस और दो से भाग दे देना, सीधे सोलह लिखना। अरे देवता समझ गए ना, इन दोनों का योग का आधा और ऊंचाई दस मीटर लिखा हुआ है, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो सौ का और गुणा कर दोगे, प्लस फिर टू पाई यानी बाईस बटा सात, दोनों त्रिज्याओं के वर्गों का अंतर बटा दो का स्क्वायर चार। भाई दो का स्क्वायर चार तो वो तो चार से ऐसे कर दो। अब सत्रह का सत्रह में से पंद्रह गया दो आया और सत्रह पंद्रह होता है छातीस, बत्तीस। समझदार हो, जिसे कष्ट है वो ऐसे करे कि सत्रह का स्क्वायर माइनस पंद्रह का स्क्वायर बटा दो का स्क्वायर, इसकी वैल्यू की बात हो रही है। सत्रह में से पंद्रह गया दो आया, सत्रह पंद्रह ये बत्तीस आया दया, दो का स्क्वायर चार, और पूरी वैल्यू में एक गुणा भी आ रहा है दशमलव वन फाइव का, इसे कोई ना नहीं कह सकता, ये आएगा ही आएगा। चलिए कैलकुलेशन पे चर्चा किया जाए। दोस्तों एक बात निकल के आ रही है इस समाज में, सर क्या बात है, अभी रुको, दो से ये दो बार में गया, दो से ये सोलह बार में गया। एक बात निकल के आ रही है कि दो बाईस सोलह, दो बाईस सोलह और नीचे सात कॉमन ले लो तो ये चवालीस हो गया। अरे बोलो हाँ, ये चवालीस हो गया। सोलह बटा सात हमने कॉमन ले लिया, दो बाईस सोलह बटा सात, अंदर आया हजार, दो बाईस सोलह कॉमन ले लिया तो ये हो गया एक, और दशमलव तो ये पंद्रह बटा आप सौ लिख दो। दया, सावधान रहें, सतर्क रहें।
ये हो गया। सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है कि पड़ोसी का बच्चा भी जानता है, एक हजार एक जो होता है, एक हजार एक, एक हजार एक जो होता है वो सात ग्यारह तेरह का मल्टीपल होता है। नंबर सिस्टम में भर भर के पढ़ाया है हमने कि एक हजार एक ऑलवेज मल्टीपल ऑफ सेवन, मतलब सात ग्यारह तेरह का मल्टीपल होता है। यानी सात से ये एक हजार एक गया, ग्यारह गुणे तेरह वन फोर्टी थ्री हो गया, वन फोर्टी थ्री हो गया। देखिए पूरी कैलकुलेशन, अब यही, यही तो है कि ये पेपर कैलकुलेटिव है, अंधी कैसे मारे, दो ऑप्शंस बैठे हैं जिंदा, बताओ कौन सा मार दे, आप बताओ कौन सा मार दे, दो ऑप्शंस बैठे हुए, ये मैटर है। देवताओं, पांच से ये तीन बार में गया, पांच से ये बीस बार में गया, दो से ये बाईस बार में गया, दो से ये दस बार में गया। अब हमारे सामने बाईस गुणे सोलह गुणे एक सौ तिरालीस गुणे तीन बटा दस आया। एक एक करके इंटू कर लो, देखो इसका इसमें गुणा कर लो, तीन त्रिका नौ, चौदह तेरह बयालीस, बोलो हाँ, और बाईस से गुणे सोलह करना ही है बटा दस, करेंगे इंटू करेंगे, चिंता मत करो। ऐसा कर लो कि सोलह गुणे बाईस कर लो, सोलह गुणे बाईस कई जगह सोलह दूनी बत्तीस, देखिए यही चीज है, ये पेपर क्यों टफ है, वो इसीलिए टफ है। सोलह दूनी बत्तीस, दो तीन हासिल, बत्तीस तीन पैंतीस और चार सौ उनतीस, ये एरो मेथड से गुणा कर लो मेरे भाई। नौ दूनी अठारह हासिल एक, नौ पना पैंतालीस चार, पैंतालीस चार उनचास एक पचास, पांच हासिल, नौ त्रिका सत्ताईस, नौ त्रिका सत्ताईस, चार दूना आठ, सत्ताईस आठ पैंतीस, सत्ताईस आठ पैंतीस, पैंतीस दस पैंतालीस पांच पचास, फिर पांच हासिल, तीन दूना छह, पांच चौका बीस, छह और बीस छब्बीस, पांच इक्कीस तीन हासिल, चार तेरह बारह तीन पंद्रह, ये आया one five one double zero eight. दस से भाग दोगे।
ये आंसर आया। अब देखो इसे कहते हैं कैलकुलेटिव क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में, जहां आपकी अंधी नहीं चलेगी, प्रॉपर आपको कॉन्सेप्चुअल सॉल्व करना चाहिए। पहले बोलो हाँ। अब मैटर ये आया कि सर अगर हम ऐसे करेंगे तो लॉन्ग हो जाएगा। देखिए हमारा उद्देश्य तो अभी आपको सॉल्व करके दिखाना है, अब दूसरा तरीका भी तो आपको सीखना है। अब देखो जुझारू जैसे हम जूझ रहे थे तो वो ये मेथड है। अब जैसे एक बच्चा होता है एक्सपर्ट जिसे कहते हैं, हम सब सिखाते हैं बच्चा, एक बच्चा कहते हैं जिसे एक्सपर्ट, वो कहता है सर अगर हम इतना बड़ा करेंगे तो पेपर नहीं छूटेगा। हमने कहा बिल्कुल छूटेगा। वो बच्चा फिर क्या दिमाग लगाएगा उसको भी देखो, वो बच्चा फिर क्या दिमाग लगाएगा, अब उसको भी देखना पड़ेगा। गया समझो। तो जो ये इतनी बड़ी कैलकुलेशन की गई है, इसकी जगह बच्चा बनता है एक्सपर्ट। दिखाते हैं हम आपको, दिखाते हैं। देखा ये जाए प्यारे दोस्तों, इसमें ये पाई बैठा हुआ है और यहां पाई बैठा हुआ। पाई जो होता है वो 11 का मल्टीपल होता है। क्या होता है? 11 का मल्टीपल। एक 11 का मल्टीपल हो गया और कहीं ना कहीं दशमलव एक पांच से गुणा कर रहे हैं, यानी 3 का भी मल्टीपल हो गया। सबसे पहले 3 के मल्टीपल से ऑप्शंस को कम करो, जहां हमारी कैलकुलेशन। अब कोई बच्चा कहेगा कि पहले ही आंसर है, हम नहीं देखेंगे पहला, सीधी सी बात, ये 3 से नहीं जाता, ये 3 से नहीं जाता। अब ये दोनों 3 से जाते हैं, अब इनमें चेक करो तो अब 11 से डिविजिबिलिटी चेक कर लो जिसकी होती है। अब दशमलव दशमलव भूल जाओ कि दशमलव लगा है, वो भूल जाओ। आठ छह चौदह, चौदह पांच इक्कीस, आठ छह चौदह पांच, सॉरी चौदह पांच उन्नीस, उन्नीस में से 2 गया, उन्नीस में से 2 गया 17, यानी ये 11 से नहीं जाएगा। अब यहां देखो आठ पांच तेरह, आठ पांच तेरह, आठ पांच तेरह, अरे बोलो हाँ, और 13 में 2 कम करोगे तो 11 आया, यानी ये 11 से जाएगा। तो जो वास्तव में बच्चा एक्सपर्ट होता है वो फिर इस तरीके का सहारा लेता है। हाँ, लेकिन अगर दोनों ऑप्शंस 11 के मल्टीपल होते तो ये जो परम ज्ञान इधर हम जूझे हैं ना, फिर इसी से ही होता है, फिर किसी से नहीं होता। याद रहे, हमें हर तरीके का दिमाग एग्जामिनेशन हॉल में लगाना है, ठीक है, और चीजों को सीखना है। एक बच्चा कह रहा है सर मेरे लेवल 3 में 110 हैं और लेवल 2 में इतने हैं, सर आपके थ्रू इंग्लिश टीचर भी मिल जाए तो सीजीएल अच्छा सीजीएल में निकाल देंगे, ठीक है, अब उसके लिए हम बताएंगे, अभी तो पढ़ो मेरे भाई, ठीक है। railway आपका निकल गया, इसके लिए तहे दिल से बधाई, ठीक है। पर याद रहे मेरे भाई, group d की वैकेंसी को मत ज्वाइन करना आप। अब सर ऐसा क्यों कर रहे हो? अरे जब तुम्हारा निकल गया वो सीट किसी और को मिल जाए, ये भी ध्यान रखना। हाँ, पर तैयारी अंतिम दौर तक रखते रहना। अब ऐसा नहीं कि group d की तैयारी छोड़ के बैठ जाओ, तैयारी करते रहो, तैयारी करते रहो। अब group d में क्या शायद रनिंग वगैरह का भी मैटर है, जब मालूम चला यहाँ एनटीपीसी में फाइनल हो जाए, ज्वाइनिंग हो जाए, मत जाना दौड़ने, ना ही लिस्ट में आओगे, दूसरों को मौका मिलेगा, समझ गए? हाँ, तैयारी रख, जारी रखो। मालूम चला पेपर से पहले तुम्हारी ज्वाइनिंग हो जाए group d की, तो पेपर देने ही ना जाना जब ज्वाइनिंग हो जाए, दूसरों को मौका, क्योंकि आज की डेट में रिक्वायरमेंट है बच्चों की सरकारी नौकरी, ठीक है। एक ठोस लंबवती शंकु 11.2 सेंटीमीटर ऊंचा है, इसके आधार की त्रिज्या 2.8 सेंटीमीटर है। यदि शंकु को पिघलाकर एक गोले के रूप में ढाला जाता है तो गोले का व्यास कितना होगा? गोले का व्यास कितना होगा? ये बच्चा दोनों का आयतन बराबर करने वाला क्वेश्चन है। देखो शंकु का आयतन पाई आर स्क्वायर, तो आर हमको दिया गया 2.8, 2.8 और एच 11.2, और गोले का आयतन चार बटा तीन pi R cube, pi R cube होता है, ये गोले का आयतन होता है। दया चीजों को बढ़िया से समझना। अच्छा देखो, एक लंबवती शंकु बोला गया, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, तीन से तीन गया, पाई से पाई गया, बोलो हाँ, चार से ये 2.8 टाइम्स गया, ये तीन बार आ गया, यानी 2.8 का ये क्यूबिक हो गया, जो कि आर क्यूब हो गया, तो आर बराबर 2.8, तो 2r बराबर मोदी जी 5.6। The right answer of this question 5.6 आएगा। 21 का आंसर 5.6 is the right answer. चलिए 21 के बाद प्यारे दोस्तों 26 नंबर।
कहता है 320 रुपए प्रति हेक्टर की दर से, देखो 320 रुपए प्रति हेक्टर की दर से किसी वर्गाकार खेत की जुताई की लागत इतनी है। देखो प्रति हेक्टर 320 रुपए के हिसाब से एक्स हेक्टर खेत को आप जोतते हो और 2880 रुपया पाते हो। बोलो हाँ, तो कहीं ना कहीं 320 से भाग दे दो, आपने 9 हेक्टर खेत की जोताई की। अब हमसे कहता है एक हेक्टर बराबर 10,000 स्क्वायर मीटर होता है, स्क्वायर मीटर होता है, ठीक है। तो एक हेक्टर बराबर, तो 9 हेक्टर बराबर समझ गए होगे 90,000 स्क्वायर मीटर होगा। कहता है अनमोल एक काम को 25 दिन में पूरा कर सकता है। अनमोल, अनमोल किसी काम को 25 दिन में कर सकता है। गरिमा के साथ मिलकर वह उसी काम को 15 दिन में पूरा कर सकता है। अनमोल के साथ अब गरिमा आ गई और गरिमा के साथ मिलकर 15 दिन में कर सकता है, जबकि अनमोल असीमा एक साथ मिलकर, अनमोल के साथ असीमा, असीमा भी मिलकर 20 दिन में उसी कार्य को करते हैं। पहला उद्देश्य एलसीएम जो कि 300 आया, 25 से भाग दोगे जो कि 12 आएगा, 15 से भाग दोगे 20 आएगा, 20 से भाग दोगे तो 15 आएगा। दोस्तों एक चीज समझो, एक की क्षमता 12 है, एक की क्षमता 12 है तो एएस की क्षमता असीमा की 3 हो जाएगी, और एक की क्षमता 12 है तो गरिमा की क्षमता 8 हो जाएगी। हमसे कहता है गरिमा और असीमा एक साथ काम करते हुए उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, असीमा एक दिन में 3 लड्डू खाती है और गरिमा एक दिन में 8 लड्डू खाती है, दोनों मिलकर एक दिन में 11 खाती है। 300 लड्डू 300 बटा ग्यारह। The right answer of this question 300 बटा ग्यारह होगा। बढ़िया क्वेश्चन, ये हच के छोटे रिचार्ज होते हैं, इन्हें अच्छे क्वेश्चंस कहते हैं। हाँ, सावधानी हटी, खेला चालू। देखो कैसे 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में अर्जुन रोहित से 2 घंटे अधिक लेता है। अर्जुन रोहित से 2 घंटे अधिक लेता है, इस बात को समझना। अर्जुन और रोहित।
रोहित अगर टी टाइम लेता है तो अर्जुन टी प्लस टू टाइम लेता है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. यदि अर्जुन अपनी चाल को दुगना कर ले तो वह रोहित से एक घंटा कम लेता है, यानी रोहित अगर टी लेता है तो अर्जुन अब टी माइनस वन लेता है, यह बोला जा रहा है। अब सुनना मेरी बात को, दया यही तो खेला है। देखो हम बात करते हैं अर्जुन की स्पीड की। पहले अर्जुन की स्पीड एक थी क्योंकि अर्जुन की चाल दो गुना हो गया ना, पहले अर्जुन की स्पीड एक थी और आज दो हो गई, आज दो हो गई, तो कहीं ना कहीं जो इसका टाइम है वो रिवर्स हो गया, टाइम रिवर्स हो गया। बोलो हाँ, पहले स्पीड एक थी आज दो, तो पहले जो उसका टाइम लग रहा था टी प्लस टू लग रहा था और आज अर्जुन का टाइम टी माइनस वन, इन दोनों का डिफरेंस तीन है मेरे भाई। ये चीज देखो सर, ये कैसे डिफरेंस निकाल लिया? अरे देवता, T plus two minus T minus one, happy birthday, दो और एक कितना हुआ? तीन घंटे का तो हुआ। अब समझ लो यहां दो घंटा ज्यादा है टी से, यहां एक घंटा कम है, तो तीन का तो अंतर आया। बोलो बोलो, टेल टेल, अरे कोई है इस समाज में मेरी बात को सुनने वाला? कोई नहीं। तीन घंटा है ये, तीन घंटे का अंतर है, तीन घंटे का अंतर है। तो देखा ये जाए मेरे देवता, टाइम की बात कर रहा हूं मैं अभी, फिर से टाइम की बात कर रहा हूं। अगर स्पीड अगर एक और दो के रेशियो में होती है तो टाइम तो टू इज टू वन के रेशियो में होगा ना। दोनों का अंतर एक, वही एक बराबर तीन घंटा, तीन का यहां गुणा करो, तीन का यहां, यानी पहले उसे लग रहा था छह घंटा और आज उसे लग रहा है तीन घंटा। दया आप समझो, हमसे कहता है अर्जुन की आरंभिक चाल क्या थी? अरे देवता, पहले छह घंटे में अर्जुन साठ किलोमीटर तय करता था, साठ बटा छह यानी दस के एम पी एच की स्पीड थी। Ten is the right answer. हमने एक एक वर्ड को डिकोड किया है जैसे एग्जाम में करना चाहिए। मैं चाहता दो चार लाइन आपकी जिंदगी मतलब क्वेश्चन से कम कर देता और आपको अच्छा लगता, आपको अच्छा लगता। तो चीजों को बेहतर सीखिए, हमने इसलिए यहां शॉर्टकट नहीं किया, शब्दों पे ही किया। मैं चाहता एक दो लाइन कम कर देता, आप खुश हो जाते, उससे कोई फायदा नहीं। सुनो, क्वेश्चन करने का तरीका यही होता है। कहता साठ किलोमीटर की दूरी तय करने में अर्जुन रोहित से दो घंटे अधिक लेता है। अब अर्जुन ये है रोहित से दो घंटे अधिक, अगर रोहित टी लेता है तो ये टी प्लस टू, ये कॉमन सेंस है। यदि अर्जुन अपनी चाल को दो गुना कर देता, यानी पहले चाल एक थी आज दो थी, तो समय का ratio two is to one हो जाएगा, जस्ट उल्टा two is to one, two is to one हो जाएगा। तो बोलो हाँ। तो कहता है कि अर्जुन रोहित से एक घंटा कम यानी टी माइनस वन, चाहो तो यहीं से देख लो इन दोनों का अंतर तीन घंटा आ रहा है, तो इन दोनों का अंतर दो और एक का अंतर तीन ही घंटा होगा। अरे बोलो हाँ। तो पहले इसको छह घंटा लगता था, आज तीन घंटा। कहता प्रारंभिक चाल बताओ, साठ किलोमीटर की दूरी पहले चलता था तो साठ बटा दस, साठ बटा छह, दस किलोमीटर प्रति घंटा। ए की आय बी की आय से पच्चीस परसेंट कम है। देखो यहाँ एबीसी की बात हो रही है, चलो डी भी है, ए बी सी डी है। ए की आय बी से पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट मतलब एक बटा चार, यानी बी चार रुपया कमाता है तो ए तीन रुपया कमाता है। इसका अर्थ ये हुआ ए की आय बी की आय से पच्चीस परसेंट कम है, जिसकी आय सी से चालीस परसेंट अधिक है। कौन? ए की। ए की आय सी से चालीस परसेंट अधिक है, इसका अर्थ ये हुआ भाई ए की आय बी से पच्चीस परसेंट कम है और जिसकी आय सी से चालीस परसेंट अधिक है। इस पे विचार कीजिए कि जो ये जिसकी शब्द बोल रहा है वो किसके लिए बोल रहा है। विचार कीजिए, विमर्श कीजिए और चीजों को बेहतर सीख लीजिए। तो जो जिसकी शब्द बोल रहा है वो ए के लिए ही बोल रहा है। देवताओं चालीस परसेंट अधिक, चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटा पांच, यानी सी पांच लड्डू खाता है तो ए सात खाएगा, ए सात खाएगा। और सी की आय डी की आय से बीस परसेंट कम है, बीस परसेंट एक बटा पांच, यानी डी पांच लड्डू खाता है तो सी चार लड्डू खाएगा। यही तो हुआ। अब देखो यहां के बाद की कैलकुलेशन आपको सीखनी चाहिए। जैसे ये सात है तो ये सात हो जाएगा, ये चार है तो ये चार चार कर दो, ये पांच है तो ये पांच कर दो, ये चार है तो ये चार चार, ऐसे। और अब हमें अपनी कैलकुलेशन करनी है। यहां पर भी प्रचंड ज्ञान की जरूरत होती है दोस्तों, प्रचंड ज्ञान। अभी देखना कैसे, चार चार चार, ये चार गया, बाकी कुछ नहीं जाता। सात तिया इक्कीस ऐसे, सात चौक अट्ठाईस ऐसे, पांच चौका बीस और ये पच्चीस। अब हमसे कहता है ए की आय सी की आय से कितना प्रतिशत अधिक है। देवताओं ए की आय सी से कितना परसेंट अधिक है, तो सी बीस रुपए कमाता है, ए इक्कीस, तो पांच एक रुपया ज्यादा कमाता है। कंपैरिजन किससे, सी से, तो एक बटा बीस गुणे हंड्रेड यानी पांच परसेंट अधिक है। The right answer of this question पांच परसेंट। अच्छा, इस सेट को हमने डिफिकल्ट क्यों बोला? कहीं ना कहीं एक एक मतलब दो दो पांच पांच दस दस सेकंड में आंसर नहीं आ रहे, यानी यहां आपको बेसिक से पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, बेसिक से पढ़ना पड़ेगा। एक बच्चा कहता है कि सर यूथ की पहले दो हज़ार बीस लगाए कि दो हज़ार बाईस? अरे दो हज़ार बाईस लगाओ, बीस वाला मुद्दा खत्म, अब बाईस लगाओ मेरे भाई। ठीक है, पेपर देख रहे हो बदलते हुए पैटर्न पे आ रहा है, आप खुद देखो।
लेवल फोर लेवल सिक्स के बाद जब पेपर, जिन्होंने लेवल फोर सिक्स के पेपर सॉल्व किए होंगे, वो तीनों पेपर सॉल्व किए होंगे, उन्हें सीबीटी टू के बाकी पेपर में हेल्प मिली। कई सारे क्वेश्चन रिपीट हुए सेम पैटर्न के, कई सारे, चाहे रेशियो का क्वेश्चन देख लो, चाहे सीआई का क्वेश्चन देख लो, चाहे मेंसुरेशन का क्वेश्चन देख लो, कई सारे क्वेश्चन रिपीट हुए। तो हमें आज की डेट में बदलते हुए पैटर्न पे वर्क करना है, ठीक है। अब मालूम चला तुम group d का दो हजार, दो हजार चार वाला, पांच वाला, अठारह वाला सॉल्व कर रहे हो आज की डेट में, यानी दो हज़ार बाईस में अब तुम कह रहे हो हम अठारह वाला पहले सॉल्व करेंगे, तुम्हारे साथ कुछ नहीं होना। अरे देवता, जो पेपर बनाने वाली एजेंसी भी होती है ना, उसका भी माइंड बदल जाता है, नए क्वेश्चन सॉल्व करता है तो उसी से ही चालू आगे बढ़ता है। कि जैसी तुम्हारी श्रद्धा। हमेशा याद रखो, एग्जाम वाला बदलते हुए पैटर्न पे ही काम करता है, नए नए लड़के आते हैं, पैटर्न बदलता है। हाँ, इस किताब की आप बारे में बोल रहे थे बच्चा, इस किताब को सॉल्व करो मेरे मेथड से, जिस हिसाब से मैं पढ़ाता हूं। अभी तक जितना भी क्वेश्चन मैंने अभी कराया है, जो थोड़ा सा बड़ा है छोटा है, वो सारा इसके कोर्स में हमने करा दिया, सारा का सारा करा दिया। प्रकाश अवस्थी ऐप में नाम मात्र का शुल्क है, बाइलिंगुअल है, हर एक क्वेश्चन इंग्लिश हिंदी दोनों में है, बढ़िया से पढ़ लो, पूरा कंप्लीट है। ढाई सौ के आसपास वीडियो पड़े हुए हैं, जिसमें स्पेशल लेक्चर, सोलह सौ मैथ, जो ये सेट भी करा रहे हैं, ये सब कुछ है, बस पढ़ लो मेरे भाई। सिलेक्शन लेना है तो पढ़ लो। अब जैसे ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, अब एक आध क्वेश्चन तो अच्छे आएंगे, इस क्वेश्चन का आंसर लोग दिया लेके ढूंढ रहे हैं मार्केट में, हाँ दिया लेके ढूंढ रहे हैं। ये थ्री स्टार क्वेश्चन है, पेपर वाले ने एक क्वेश्चन ये बदलाव किया है, ये एसएससी का किसी ना किसी सेट से उठाया हुआ है, ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन के लिए हम एसएससी पर डाले। बढ़िया क्वेश्चन है, समझना पहले। कई कंडीशन है। कहता है यदि पांच अंकों की संख्या ग्यारह से डिविजिबल है, तो ग्यारह से डिविजिबिलिटी आप जानते हो कुछ ऐसे करते हैं हम, तो चाहो तो ऐसे लिख लो दस प्लस वाई माइनस का एक्स बटा ग्यारह बटा ग्यारह, ये ग्यारह से डिविजिबिलिटी। अब इक्कीस से होता है तीन और सात, तीन और सात, इक्कीस से तीन और सात, तो तीन से, तो तीन से आप देखोगे x प्लस वाई ऐसे लिखो, और ये हो गया दस, दस में नौ कम कर दो तो एक बचा, और ये तीन से डिविजिबिलिटी। अब सर कह दो क्यों, अरे भैया जो पांच पांच दस हुआ तो इसके अंदर का नौ तो तीन से जाता है, तो एक ही तो शेषफल बचेगा, वो ये तीन से हो गया। अब मुद्दा आया सात का, सात वाले में आप भाग दो, हाँ सात वाले में आप भाग दो, अच्छा लगेगा भी।
सात का उनचास ऐसे आया, फिर ये पंद्रह हुआ, चौदह ऐसे आया, अरे बोलो हाँ, एक ऐसे। अब ये एक्स वाई को ऐसे ही उतार दो, ये चीज। अब ये तीनों कंडीशन अगर फॉलो करेंगी then you will get the right answer of this one, seven x minus five. अब यहां आपको सेकंडों का दिमाग लगाना पड़ेगा, मतलब थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग हम देते हैं, आप चिंता मत करो, दिमाग हम देते हैं। अगर मैंने x को वन कर दिया, मेरी बात सुनो, x को वन कर दिया तो दिमाग ये कहता है अगर x one है तो y to होगा, यानी y x से एक बड़ा होगा, एक बड़ा होगा। अब कहते हो सर दो बड़ा क्यों नहीं, तीन बड़ा नहीं, चार बड़ा नहीं। अब ये तो आप बोलो ना सर कि सर एक ही क्यों बड़ा, दो तीन चार क्यों नहीं बड़ा। अरे देवता, अगर हम इसको देखो दस दो बारह में से एक गया तो ग्यारह आया, तभी तो ग्यारह जाएगा। अगर मैं y को तीन कर दूं तो ये तेरह में से एक गया, तेरह में से एक गया, कभी क्या बारह आया, कभी ग्यारह से जाएगा नहीं। यानी x और y में हमेशा एक का अंतर रहेगा। मेरे देवता मेरी बात को समझ पा रहे हो, इस जन्म में एक का अंतर रहेगा। अच्छा आजा, हमने यहां माना और यहां पर भी मान लिया, भाई ये वन ये टू, तो ये क्या देखो ये एक दो तीन, ये चार हुआ, क्या तीन से जाता है? नहीं जाता, यानी ये पहली कंडीशन फेल हो गई। अब इसी हिसाब से आप बाकी कंडीशन, जैसे नहीं अगर x को दो लिया तो y तीन होगा, अगर x को तीन लिया ये चार हुआ, अगर ये चार लिया तो ये पांच हुआ, ये पांच हुआ तो ये छह हुआ, ये छह लिया तो ये सात हुआ, ये सात लिया तो ये आठ हुआ, ये आठ लिया तो ये नौ हुआ। ये आप अपने माइंड में तेजी से कर सकते हो। ये आप माइंड में कैसे कि ये चीज जो कंडीशन है वो इसमें तो बैठ रही है, इसमें हमेशा बैठ रही है। अब इधर वाले में देखो, देखो दो तीन और एक छह, दो तीन, अरे ये पांच हुआ ना, और एक ये वाला, सभी में एक है, यानी ये हो सकता है, इसमें कंडीशन सही है। तीन चार ये सात, यानी ये गलत। चार पांच एक नौ, मतलब चार पांच नौ एक दस, ये भी गलत। पांच छह ग्यारह और एक बारह, ये भी सही हो सकता है। सात छह तेरह एक चौदह नहीं हो सकता। आठ सात पंद्रह एक सोलह नहीं हो सकता। आठ नौ सत्रह एक ये हो सकता है। यानी हमें अब सिर्फ तीन वैल्यू पे डिसाइड करना है। किस पे? तीन वैल्यू पे डिसाइड करना है। देखो इसका मुद्दा खत्म, यही जो शुरुआत की तीन वैल्यू, मतलब ये तीन वैल्यू पे ये भी मुद्दा खत्म, ये भी मुद्दा खत्म। चाहे यहां रख के देख लो एक्स वाई की ये वैल्यू, चाहे यहां, इन दोनों में ये तीनों वैल्यू सटीक पड़ रही है। आगे की वैल्यू पे डिसाइड कर लो। आगे की वैल्यू क्या, हमारे पास तीन केसेस आ रहे हैं, 123 नंबर।
एक सौ छप्पन नंबर और एक सौ नवासी नंबर, बस इन तीन में से जो वैल्यू सात से चला जाएगा बस वही एक्स वाई को डिसाइड कर देगा। सर कैसे? सात से भाग दो, सात फिर तिरपन नहीं जाएगा, चौदह सोलह नहीं जाएगा, तो यही जाएगा चौदह उनचास, यानी एक्स हमारा आठ होगा, वाई हमारा नौ होगा। भैया इसके लिए मेहनत की जरूरत होती है। आठ सत्ते छप्पन, नौ पना पैंतालीस, अंतर आया ग्यारह। जिस बच्चे ने पेपर में इस क्वेश्चन को सही किया होगा वास्तव में वो पढ़ा लिखा बच्चा होगा। दिया लेके ढूंढ रहे हैं टीचर तक कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अब कह दो कैसे, एक बच्चा कह रहा है ग्यारह का मल्टीपल, ये सस्ता नशा करने वाला है, ये सस्ता पूछा कुछ जा रहा है, ये कह रहा है ग्यारह का मल्टीपल, ठीक है। हाँ एक तरीका तो ये है, देखो यहां पर हमसे एक्स वाई की वैल्यू नहीं पूछी जा रही मेरे देवता, जो तुम नशेबाजी कर रहे हो, ठीक है, समझ गए। हमसे seven x minus five y की वैल्यू पूछी जा रही है। बाकी जैसी आपकी श्रद्धा, एक बार मैं इसको रिपीट करूंगा, इसका प्रॉपर वेल मैनर सॉल्यूशन यही है। बाकी एक लालटेन लो और टहलो, जिन्हें लगता है ये क्वेश्चन आसान है उनसे बस यही कहना है कि जाओ, अगर जहां पढ़ते हो अपने टीचरों से जाकर एक बार पूछना, आपको एहसास दिला देगा। और मैं तो यही कहूंगा 99% टीचर तुरंत इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तुम कह दो सर आप घमंड में हो, आप चाहे जो मुझे बोलो, घमंड बोलो चाहे जो बोलो, मैं आपको सही पथ बता रहा हूं 99%। क्यों? एक्चुअल में क्या है कि आज की डेट में जैसे हम ही हैं, हम ही हैं, आप सारे टीचरों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अपनी बात कर रहा हूं। मैं मान लो ऑफलाइन क्लासेस लूं, पहले बात को सुनो, तो मैं उतने ही क्वेश्चन पढ़ाऊंगा जितना हमेशा चल रहा है, हर बैच में भी उतना ही पढ़ाऊंगा, ज्यादा ज्यादा मैं अपनी सीट के क्वेश्चन कराऊंगा बस। तो हमारा माइंड बस वहीं तक स्थिर है। मैं क्या करता हूं आज की डेट में, मैं क्या, बहुत सारे टीचर, मैं अकेला नहीं, बहुत सारे टीचर जो यूट्यूब के माध्यम से पढ़ा रहे हैं वो ज्यादा अपडेटेड क्यों है? क्योंकि वो नए नए क्वेश्चन को तुरंत सॉल्व करते हैं। उनमें से ये है, ठीक है। क्या रिपीट किया जाए? चलो रिपीट करते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है। अब एक चीज और समझ लेना मेरे भाई, हाथ जोड़ के, इसका और कोई भी शॉर्टकट हो सकता होगा, मेरा जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है मैंने उससे किया है, थोड़ा समय लगाएंगे तो कुछ ना कुछ नया भी निकल आएगा। एक बार फिर से समझते हैं।
यदि पांच अंकों की संख्या ग्यारह से डिविजिबल, ग्यारह से डिविजिबल तो अल्टरनेट पोजीशन पांच पांच दस और y, दस प्लस वाई माइनस एक्स बटा ग्यारह। तो यहां पर हमेशा याद रखना कि जो x की वैल्यू होगी y से हमेशा एक कम होगी। सर ऐसा क्यों होगा? अच्छा आप एक चीज सोचो, अगर मैं इसको एक लेता हूं तो ये दो होगा, दस दो बारह में से एक गया तभी तो ग्यारह आएगा। अगर मैं इसको तीन लूंगा तभी ये दो, तेरह में से दो गया तभी ग्यारह से जाएगा। यानी ये कंडीशन तो हमें क्लियर हो गई, पहली बात। अब एक एक का अंतर, मान लो मैंने इसको एक लिया इसे दो, तो ये तीन हो गया, ये चार, तो अब ये तीन से कहां जा रहा है? यानी यही कंडीशन, इसकी तो कंडीशन फिट हो गई कि इस वाले में ये सारी कंडीशन फिट है, बट ये कंडीशन क्या इसमें फिट है? तो हम गए दो तीन हुआ पांच, एक छह जाएगा, तीन चार सात एक आठ नहीं जाएगा, पांच चार नौ एक दस नहीं जाएगा, पांच छह ग्यारह एक बारह ये जाएगा, छह सात नहीं जाएगा, सात आठ नहीं जाएगा, आठ नौ सत्रह और एक अठारह ये जाएगा। यानी ये तीन वैल्यू आपके सामने है जो किससे जाएंगी? दया तीन से जाएंगे। अब आ जाओ यहां पर, हमको बस ये चाहिए वन एक्स वाई। देवता ये तीन वैल्यू एक सौ तेईस, एक छप्पन, वन सौ उनासी, ये दोनों कट गया, वन एटी नाइन आया। अब वन एटी नाइन हमारा सात से जाता है, इसका मतलब यही आठ और नौ ही वैल्यू सेटिस्फाई होगी। आठ सत्ते छप्पन, नौ पना पैंतालीस, ग्यारह। जिसने पेपर में किया है उसको यहां से हाथ जोड़ रहा हूं, अच्छा बच्चा है, मुद्दा खत्म, अच्छा बच्चा है। ये क्वेश्चन मैंने भर भर के अभी कराए, हाल ही में एसएससी वाले कराए, और हमने कहा था कि बच्चा ऑफ वाले क्वेश्चन पूछेगा। यूट्यूब में भर भर के हमने सिंप्लीफिकेशन कराया है और कहीं ना कहीं डेढ़ सौ के ऊपर सिंप्लीफिकेशन कराया था, पूछ दिया उसने ऑफ वाला। जी हाँ, और कुछ नहीं है, सावधानी हटी, आंसर गलत। ठीक है, देखो पांच माइनस दस, डिवीजन लगाए तो नीचे लाओ, इंटू दो माइनस, यहां अभी छेड़ो नहीं इसको, ऐसे ही रखो क्योंकि बहुत सारा है, ऑफ ऐसे ये कर ली, पहले इसको कर लो फिर इंटू, फिर इसको सॉल्व कर लो, देन इसके साथ खेलेंगे। देखो देवताओं अंदर गए तो अंदर गए तो देखो ये हाँ पांच गुणे छह ऐसे, ये आ गया माइनस का तीन तो वो नीचे जाएगा, और ये प्लस का तेरह है, ये ब्रैकेट लगा, इंटू आठ ऐसे, चार त्याए बारह नीचे आएगा। ये तो आप समझ गए होंगे कि पांच से ये दो बार में गया तो पांच में से चार गया तो ये एक आया, यहां माइनस सिंबल लगा रहेगा, बारह ऐसे। अब ये एक चीज समझो, एक चीज समझो, यहां ऑफ लगा है, ये पूरा का पूरा नीचे जाएगा बारह के, इसीलिए क्वेश्चन अच्छा है। तीन से देखो, तीन से ये दो बार में गया, पांच दूना दस, दस में तेरह गया तो ये तीन ही आया, तो छत्रिक अट्ठारह, तो बारह बटा अट्ठारह हो गया, बारह छत्रिक अट्ठारह नीचे, इंटू में आठ बटा बारह ऐसे ही रहा। सावधानी हटी दुर्घटना घटी, मुझसे भी गलती होगी, ऐसा मेरा खुद का मानना है, ऐसा मेरा खुद का मानना है, ठीक है। बारह से बारह गया, दो से चार बार में, दो से नौ बार में, एक माइनस चार बटा नौ, नौ में से चार गया, पांच बटा नौ। ये भी क्वेश्चन जिस बच्चे ने पेपर में सही किया होगा वास्तव में उसको बोर्ड मास आता होगा, ठीक है। आप में से बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को गलत आंसर देंगे, बहुत सारे, ठीक है। बढ़िया से सीखिए मेरे प्यारे दोस्तों, बढ़िया से। चले चीजों को बेहतर सीखिए, हमारे साथ सीखिए। थर्टी सिक्स के बाद फोर्टी नंबर, दोस्तों ये क्वेश्चन मेरे उसका नहीं है, ये यहां मैंने चिपका दिया है, ये समझ गए ना। अरे देवता, रीजनिंग का क्वेश्चन है। लोकेश पूर्व की दिशा में चार किलोमीटर चलता है, फिर मुड़ता है, तीन किलोमीटर चलता है, अंततः मैं नहीं बताऊंगा, सॉरी फॉर दैट। ये रीजनिंग का क्वेश्चन मैथ समझ के मैंने लगा दिया, सॉरी फॉर दैट। चालीस नंबर क्वेश्चन रीजनिंग का है। आप कह दो बता दो, फिर आज हमने एक बता दिया तो आप डेली कहोगे ये भी बताओ, इसलिए नहीं, ऐसा काम ही ना करो जिससे आपका उम्मीदें मुझसे बढ़ जाएं। वो रीजनिंग का था। बहुत सारा क्वेश्चन लगा हुआ, बहुत सारा, ध्यान नहीं देता हूं ना मैं कौन सा मैथ का कौन सा रीजनिंग का। वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो इतने को पूर्णतः विभाजित कर देगी, इसको पूर्णतः। देखो ऑप्शन से जाओ ना, पहला छह जो कि तीन का मल्टीपल है, फालतू में यहां दुनिया भर का घटा घुटी को करोगे, ओ, ए, मतलब एचसीएफ लोगे, अरे एचसीएफ ही लेना है ना इसका, अब इतना दम नहीं है। तीन का मल्टीपल है, ये नौ पांच नहीं होता, छह चार दस ग्यारह, यानी तीन का मल्टीपल नहीं है, तो तीन का मल्टीपल ये, तीन का दोनों नहीं, या तो चार होगा या आठ होगा। देखो चार से तो साफ साफ दिख रहा है कि छत्तीस भी जाता है, चौसठ भी जाता है, अट्ठाईस भी जाता है, यानी चार तो होना ही होना है, पर आठ को जरूर चेक करो। आठ से अड़छंग अड़तालीस, फिर छप्पन जाता है, हजार जाता ही होता है आठ से, एक सौ पच्चीस बार में चौसठ भी जाता है, हजार जाता है, नौ सौ अट्ठाईस देखो अट्ठासी अड़तालीस जाता है, यानी आठ इसका एचसीएफ होगा। The right answer of this question eight आएगा।
किसी छात्र समूह में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की तीन चौथाई है, तीन चौथाई है। किसी छात्र समूह में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की तीन चौथाई है। प्यारे दोस्तों, ऐसा बोला गया। किसी छात्र समूह में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की तीन चौथाई है। गर्ल्स एंड बॉयज, बॉयज चार, गर्ल्स तीन। किसी छात्र समूह में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की तीन चौथाई है, यानी बॉयज चार होंगे, गर्ल्स तीन होंगे। यदि लड़कियों की संख्या का दो तिहाई भाग, देख रहे हैं दया, यदि लड़कियों की संख्या का दो तिहाई भाग यानी दो यूनिट, दो तिहाई भाग और लड़कों की संख्या का आधा भाग, चार का आधा दो होता है, आम का रस पसंद करता है। तो ये चार लोग हैं जो आम का रस पसंद कर रहे हैं, तो लड़कियों और लड़कों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है? तीन चार सात, चार बटा सात, चार बटा सात इज द राइट आंसर। लड़कियों लड़कों की कुल संख्या का कितना भाग आम का रस पसंद करता है? हमने शायद प्रतिशत बोल दिया। चार बटा सात लोग आम का रस पसंद करते हैं। दोस्तों लाइक और शेयर भी कर दो मेरे देवताओं, कितना प्यारा सेट करा रहा हूं। दिए गए आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। देखिए माध्यिका तभी ज्ञात कर पाएंगे जब इसको पहला नियम होता है असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते हुए क्रम में। सबसे पहले दशमलव एक, फिर दशमलव में पॉइंट नाइन आएगा, यहां सावधानी रखना, फिर वन आएगा, फिर वन पॉइंट वन आएगा, फिर टू पॉइंट थ्री आएगा, फिर टू पॉइंट फाइव आएगा, फिर थ्री पॉइंट नाइन आएगा, फोर पॉइंट टू आएगा, फोर पॉइंट सिक्स आएगा, तीन तीन छह सात आठ नौ, तीन तीन छह नौ और एक दस, कहीं दया गड़बड़ है, चार चार आठ एक नौ, तेईस हो गया, चालीस, अच्छा पांच भी है। दोस्तों कट्टा पिटी करते हैं, शुरुआत के चार काटे, अंतिम चार काटे, इन दोनों के योग का आधा ही हमारा माध्यिका होगा, यानी 2.4 is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर 2.4 होगा।
कहता है यदि इतना बराबर इतना तो इसका मान किसके बराबर। देखो अगर आपके पास थोड़ा सा दिमाग है तो यही खेल लो। देखो यहां दो जीरो बढ़ा लो और दोनों के दशमलव हटा दो, कोई दिक्कत नहीं भाई, सीधी सी बात है। इसमें तो ये जाएगा भाई, यहां तीन डिजिट थी, यहां आप ऐसे एक सौ आठ बार में जा रहा है, ये बात निकल के आई। यहां पर आ जाओ, ये दशमलव हटाओ तो ये भी हटाओगे, बट यहां इसके नीचे क्या आएगा, जीरो आएगा। बोलो हाँ, यानी two eight nine five seven five नीचे two six eight one two five zero. अब मेरे देवता ऊपर अगर दो जीरो लगाओगे तो नीचे भी दो जीरो लगाओगे। अब सर ऐसा क्यों किया? एक्चुअल में देखा जाए दिस और दिस की वैल्यू, यानी अभी समझ में आएगा इसकी वैल्यू देख लो, देख लो गौर से देखो, एक सौ आठ है, एक सौ आठ और नीचे तीन ठो जीरो हैं, यानी हजार से भाग दोगे, point one zero eight is the right answer आएगा। बढ़िया क्वेश्चन होते हैं ये। यूथ railway की जो किताब प्रकाश अवस्थी ऐप में हमने भर भर के आपको पढ़ाया है, अगर उसको सही से पढ़ोगे तो ये सब पाओगे। एक बच्चा कह रहा है सर मीन मीडियन मोड करा दो, ये सस्ता नशा कर रहा है। अरे देवता पंद्रह बीस दिन हो गए मीन मीडियन मोड कराए हुए, एक बार प्रकाश अवस्थी ऐप में जाकर देखो, अर्थमेटिक के चैप्टर में आपको मिल जाएगा, ठीक है। पंद्रह दिन के ऊपर हो गए, समझे नहीं। सिर्फ उस किताब का डीआई बताना है, वो भी चल रहा है, धीरे धीरे आज से चालू कर देंगे, पूरी किताब खत्म है। समय कहां लगाता हूं मैं। कहता है किसी बल्लेबाज के पिछली दस पारियों के स्कोर दिए गए, इन पारियों में बल्लेबाज की माध्यिका स्कोर ज्ञात कीजिए। माध्यिका का नियम क्या है? असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते हुए क्रम में लिखो, पहले छह आठ लिखोगे, छह आठ, फिर सत्ताईस लिखोगे, फिर पचास आ जाएगा, फिर तिरसठ पैंसठ आ जाएगा, फिर तिरसठ पैंसठ के बाद इक्यासी आ जाएगा, इक्यासी के बाद एक सौ बाईस आएगा, एक सौ पैंसठ आएगा और एक सौ अस्सी आएगा। हमको माध्यिका चाहिए। दया, शुरुआत के चार काट दो, अंत के चार काट दो, इन दोनों के योग का आधा यानी चौसठ इसकी माध्यिका होगी। कहते हैं संख्या इतने को आरोही क्रम में व्यवस्थित करो, इसके माध्य और माध्यिका बराबर है। देखिए इस बार कई सारे क्वेश्चन पूछे गए, मीन मीडियन मोड का ये तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों। कुछ नहीं कह रहा है इसका माध्यिका बराबर है। देखो इसका जो माध्यिका आएगा वो तो एक्स आएगा।
और जो ये x है वो इसके माध्य के बराबर है, तो टोटल सात से भाग दोगे, इनको जोड़ लो, गया, ये तीस हो गया, ये भी तीस हो गया, तीस तीस साठ और बत्तीस चार छियानवे, यानी x plus छियानवे, सात एक्स ऐसे आया, x plus छियानवे यानी सिक्स एक्स बराबर छियानवे, तो x बराबर सोलह, सोलह इज द राइट आंसर। बढ़िया क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, सावधानी से करना, खेला हो जाएगा। कहता है x एक निश्चित कार्य को चौरासी दिन में कर सकता है, यानी x can do a piece of work in 84 days। Y x से 50% कम कार्य कुशल है, y x से 50% कम कार्य कुशल है, यानी x तीन लड्डू खाता है तो y दो लड्डू खाता है। इसका अर्थ तो यही हुआ ना भाई, ना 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 50% कम है, sorry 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 sorry, x अगर दो लड्डू खाता है तो y एक लड्डू खाता है। भाई x अगर 100 लड्डू बना रहा है तो y 50 लड्डू बना रहा है। इसका अर्थ तो ये हुआ ना, y x से 50% कम कार्य कुशल है, जबकि z उसी कार्य को करने में 28 दिन का समय लेता है। कार्य को पूरा करने के लिए y ने शुरू में, अब देखो यहां टोटल वर्क कैसे निकालें, सारा मैटर ये टोटल वर्क बच्चा ये एज्यूम कर लो, चौरासी दूना ये हमारा टोटल वर्क होगा, एक सौ अड़सठ टोटल वर्क होगा। ये बात बिल्कुल माइंड में बैठा लो, बिल्कुल बैठा लो, यहां आपको सोचना ही नहीं। और जब ये एक सौ अड़सठ होगा तो दो गुणे चौरासी एक सौ अड़सठ होता है, तो एक गुणे एक सौ अड़सठ होता है, और अट्ठाईस में भी एक सौ अड़सठ आना चाहिए छह बार में, ये हो जाएगा। अरे इन सबका गुणा एक सौ अड़सठ, क्योंकि टोटल वर्क एक सौ अड़सठ ले लिया ना मेरे भाई, समझ गए ना, पैंतालीस, ठीक है। अब देखो क्या कहता है, कहता है कार को पूरा करने के लिए वाई ने शुरू किया और तीन दिन के बाद, तो वाई ने शुरू किया, वाई एक दिन में एक लड्डू खाता है तो तीन दिन में तीन लड्डू खाया, तो लड्डू बचे एक सौ पैंसठ, तीन तो खत्म हो गए। फिर तीन दिन के बाद एक्स उसके साथ शामिल हो गया, तो तीन दिन बाद एक्स शामिल हो गया, एक दिन में एक्स दो लड्डू, तीन दिन में छह, अब ये दोनों हैं तो एक दिन में तीन, तो तीन दिन में नौ लड्डू, नौ कम कर दो, एक सौ छप्पन लड्डू, एक सौ छप्पन, यहां एक दिन, यहां तीन दिन। फिर उसके बाद जेड शुरुआत से सात दिन के बाद उसके साथ शामिल हुआ, दया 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 दया, यहां गड़बड़ है, वाई ने कार शुरू किया, अब यहां हमने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, देखो शुरुआत से 7 दिन के बाद आया, यानी 3 दिन काम किया सिर्फ वाई ने, फिर 4 दिन काम कर रहा है एक्स और वाई, फिर उसके बाद से जेड भी शामिल हुई। एक्स वाई एक दिन में 3 लड्डू खाते हैं, 4 दिन में 12 खाएँगे तो बचे 153 लड्डू। अब उसके बाद एक्स वाई जेड तीनों आ गए, यानी एक साथ मिलकर 9 लड्डू खाते हैं तो 153 लड्डू 9 से भाग दोगे 17 दिन में खाएँगे। 17 दिन is the right answer of this question. कुछ क्वेश्चंस अच्छे आते हैं, उनमें से ये भी शामिल है, जिनका बेसिक क्लियर वो बादशाह, ठीक है, जिनका बेसिक क्लियर वो बादशाह, ठीक है। चीजों को बेहतर सीखिए, हमारे साथ सीखिए। 66 के बाद 67, एक गणित प्रश्नोत्तरी में क्लास 10 के 64 विद्यार्थी भाग लेते हैं। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 16 अधिक है तो प्रश्नोत्तरी में भाग लेने वाले लड़कों की संख्या लड़कियों की कुल संख्या का अनुपात। देखो 64 लोग भाग लेते हैं, यानी टोटल 64। पहले बात को समझना, लड़कियों की संख्या लड़कों से 16 अधिक है, 16 अधिक है, तो इसकी भी टेक्निक हमने बताई हुई है कि पहले इसका 32 32 कर लो आधा, 16 का आधा होता है 8, 8 इधर जोड़ो 8 इधर कम करो। अब ये 40 हो गया और ये 24 हो गया, इन दोनों का योग 64 होगा। लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 16 अधिक है, ये गर्ल्स की वैल्यू हो गई, ये बॉयज की हो गई। बहुत पढ़ाया। तो प्रश्नोत्तरी में भाग लेने वाले लड़कों की संख्या विद्यार्थियों की कुल संख्या का अनुपात, लड़के 24 हैं और कुल संख्या 64 है, 8 से भाग दोगे 3 बार में, 8 से 8 बार में, 3 और 8 का रेशियो आएगा। The right answer of this question 3/8। वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात करो जो 11, 12, 13, 14, 15 से विभाजित करने पर प्रत्येक में शेषफल 2 आता है, यानी सभी में 2 शेषफल कम कर दो, सीधी सी बात है। ये अपनी टेक्निक है, हमने आपको बहुत पढ़ाया है एलसीएम एचसीएफ में ये टेक्निक कि 2 शेष बचेगा तो 2 ही कम कर दो। अब यहां आ जाओ, डिविजिबिलिटी चेक करो, जैसे 12 है, ये 3 और 4 का होता है, पहले 4 से देख लो, ये जाता है ये नहीं जाता, बाकी सब 4 से जाते हैं। अरे बोलो हाँ। अब 3 से देखो, 3 से ये जाता है, 3 से ये भी जाता है, पर 3 से ये नहीं जाता। अब 2 ऑप्शंस। अब आ जाओ 11 की डिविजिबिलिटी सबसे बेटर, 11 में अल्टरनेट पोजीशन, समझ गए ना, ये छह छह, ये ग्यारह से जाता है, ये ग्यारह से नहीं जाता, यानी यही आंसर। समझ गए? ये हमने बहुत पढ़ाया मेरे भाई। अगर एलसीएम एचसीएफ देखोगे यूथ railway वाला, प्रकाश अवस्थी ऐप में भी, यूट्यूब में भी है, भर भर के पढ़ाया मेरे भाई, दो दो सौ क्वेश्चन ऐसे पढ़ाया, ये सब काले जादू से ही सिखाया है। ये क्वेश्चन लेवल फोर्थ लेवल सिक्स में भी सेम पैटर्न पे ही आए हैं, ठीक है। अप्रोक्स वाले क्वेश्चन लॉन्च किए उन्होंने, इससे पहले नहीं थे, बड़े सिंपल है, इसे पांच बोलेंगे, सबसे सिंपल यही होते हैं। ये तीन होता है, इसे दो बोलेंगे, दो का स्क्वायर सीधे चार चिपकाओ, चार का गुणा है कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये सब साथ में हो गया, क्योंकि तीनों इंटू है, बीच में प्लस दे दिया ना, अगर डिवीजन देता तो खेला होता, अब नहीं, यहां प्लस है। ये छह बोलेंगे, यहां दो से डिवाइड बोलेंगे, ये सस्ता वाला क्वेश्चन। सोलह तेरह अड़तालीस प्लस पांच और ये तीन, तो अड़तालीस में आठ जोड़ोगे मोदी जी छप्पन आएंगे। छप्पन is the right answer of this question. निम्न व्यंजन को सरल कीजिए, सरल कीजिए, कैलकुलेशन होगी, समझो। साढ़े तीन को सात बटा दो कहते हैं, दशमलव पांच को एक बटा दो कहते हैं, इंटू ऐसे रखो, चार पॉइंट चार ऐसे रखो, माइनस पॉइंट सिक्स टू फाइव को ऐसे लिखो, नीचे one point five six two five ऐसे लिखो। यहां थोड़ा दिमाग लगाओ, दशमलव हटाओ हटाओ तो यहां जीरो आएगा। अब सुनो, एक सौ पच्चीस से ये जाएगा, एक सौ पच्चीस से ये जाएगा कितनी बार में, पांच बार में, यानी पचास बार में गया। एक सौ पच्चीस का ये स्क्वायर ही होता है। फिर देखो पच्चीस से ये दो बार में, पच्चीस से ये पांच बार में, दो बटा पांच चालीस पैसे ही आता है। दो बटा पांच को, दो बटा पांच को चालीस पॉइंट फोर बोलते हैं। चार पॉइंट चार ये ऑलरेडी है दया, और ये सात बटा चार, इसको घटाओगे तो ये चार ही आया, चार से चार गया, सात आंसर आया। बहुत पढ़ा है। अब देखो सिंप्लीफिकेशन भी कई सारे क्वेश्चन पूछे गए, कई सारे क्वेश्चन एलसीएम एचसीएफ के हो गए, कई सारे क्वेश्चन आपके किसके मेंसुरेशन के हो गए। अभी इसमें कहीं ट्रिग्नोमेट्री नहीं आया, अब ये तो पेपर पे है, देगा या नहीं देगा। कहता है एल्जेब्रिक है, ये इजी होता है। कहता है समीकरण इतने के मूल हैं, देखो नौ से भाग दे दो ये जाता है, क्योंकि ये इक्कीस का स्क्वायर होता है ना, तो तीन का मल्टीपल चला गया, सात का स्क्वायर उनचास, यानी सात का स्क्वायर आया।
स्क्वायर रूट ले लो, x plus nine plus minus seven. Sir क्यों? क्योंकि दो रूट्स हैं ऑप्शन में, एक बार प्लस लोगे तो सात में नौ जाएगा तो x बराबर माइनस दो आएगा, एक बार माइनस लोगे तो माइनस के साथ में माइनस नौ तो माइनस का सोलह हो जाएगा। ये दो आंसर आएंगे, माइनस टू और माइनस सोलह is the right answer of this question. Minus two और माइनस सोलह is the right answer. कहता है दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्नलिखित प्रश्न में स्थान पर आ सकता है। यानी ये रीजनिंग है, पढ़ाते हैं Prakash sir ये भी। देखो अल्टरनेट ले लो, समझ गए ना, ऐसे इसमें कितना जोड़ रहा है, छह जोड़ रहा है, इसमें भी छह जोड़ रहा है, आगे भी पंद्रह में भी छह जोड़ दो, इक्कीस आंसर। ठोको लाए। आईजे के एक समद्विबाहु त्रिभुज है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है आई जे के, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। समद्विबाहु में दो भुजाएं बराबर होती हैं तो कह रहा है आईजे और आई के बराबर, और हमसे कहता है जे आई के साठ है। अरे देवता जब ये साठ हो गया तो सारे साठ हो गए, सर ऐसा क्यों? अरे देवता ऊपर वाला साठ तो बचा एक सौ बीस, अब दोनों में बराबर बटेगा यानी साठ साठ। फिर हमसे कहता है आईजे का मान एक सौ बीस से कितना प्रतिशत कम होगा। अरे मेरे भाई आई जे के इसका मान, आईजे का मान तो साठ है और एक सौ बीस से कितना प्रतिशत कम, तो दोनों का अंतर साठ कंपैरिजन इससे किया गया है, पचास परसेंट दिया, पचास परसेंट कम। ये पेपर वालों ने पहली बार कुछ सोचा है, मतलब कुछ नया करने को सोचा है, ठीक है, टफ नहीं है, थोड़ा सा सोचा है कि ये मान कितना परसेंट कम होगा, ठीक है, तो ये उनकी क्या है, क्वालिटी है, समझ रहे ना, ठीक है, तो ये पेपर वालों की क्वालिटी है, बेटर क्वेश्चन है। देखो सारे क्वेश्चन कराए पड़ा हूं मैं, कुछ छोड़ नहीं रहा हूं, ये पांचवां सेट करा रहा हूं और जितने भी हो शायद पंद्रह हैं, शायद पंद्रह हैं, सारे करा देंगे, दसों और करा देंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। और अभी सोल्यूशन मार्केट में नहीं आया है, ये मैं खुद बताता हूं, ये भी ध्यान रखना, तो कल को कह दो नकल मार के बता रहे हो, हाँ आजकल कोई भरोसा नहीं। <laughs> अभी किसी भी टीचर का मार्केट में सोल्यूशन नहीं आए हुए हैं, सारे बता दूंगा मैं, ऐसा मेरा स्वयं का मानना है। देखो छह पंचे तीस में से तीन गया, सत्ताईस आया, सत्ताईस समझ गए गया, एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस में सात कम करोगे एक सौ अट्ठाईस आएगा। छह सौ चालीस में ग्यारह कम करोगे तो ये आएगा। इसमें भी एक पैटर्न बन गया है, आप ध्यान नहीं दे रहे होगे, एक पैटर्न बन गया है। ये तीन है, ये सात है, ये ग्यारह है। तीन सात का अंतर चार होता है, सात चार का अंतर भी चार होता है। तो अब आगे घटेगा पंद्रह, ये ध्यान रखना। पांच का गुणा करो पंद्रह घटाओ, नौ पन्ना पैंतालीस चार हासिल, दस चार चौदह हासिल एक, तीस एक इकतीस, और पंद्रह घटा दो, इकतीस सौ तीस is the right answer. The right answer of this question इकतीस सौ तीस। देखिए मैंने सोच लिया जितने भी सेट होंगे उनकी नंबर सीरीज हम ही करा देंगे, ये मैंने सोचा है। रीजन क्या है कि बहुत से बच्चे परेशान हैं नंबर सीरीज को लेकर, वो हम करा रहे हैं, ठीक है, सब कराएंगे मेरे भाई, ए टू जेड चीजें। ये ये फर्जी क्वेश्चन है <laughs> ये तो मजाक कराने आया है, रख दो। सात सात इक्कीस, अच्छा ये मेरे गलत भी हो जाते हैं, इतने इजी होते हैं। <laughs> चार चौको सोलह, ये कितना, तीन त्रिका नौ और चार दूना आठ, तो पांच बटा सत्रह ये ये पेपर में आते हैं। यदि ब्याज की दर बीस परसेंट हो और ब्याज की गणना अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर हो, देख रहे हैं, यानी रेट अगर बीस परसेंट पर एनम हो, टाइम आपका थ्री बाई टू ईयर दिया गया। अब देखो अर्धवार्षिक बोल रहा है, यानी अर्धवार्षिक, तो ये चीज यहां सीखो, एट मंथली आया उसको हमने कैसे बताया, तो देखो अर्धवार्षिक में यहां छह बटा बारह लिखना सीखो, तो यहां नहीं नहीं दया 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 बारह बटा छह लिखना सीखो। अर्धवार्षिक में ऐसे और रेट में जस्ट इसका उल्टा, यही मैंने आपको सिखाया। तो ये आ जाएगा रेट दस परसेंट और देवता ये छत्तीस बटा बारह ये तीन वर्ष हुएगा। अब कुछ नहीं करना, कहता प्रिंसिपल चार हजार है तो हमका मिश्र धन चाहिए। अच्छा दस परसेंट का मतलब दस की चीज ग्यारह में हो रहा है, तीन साल का खेला है, हजार लगाओगे तेरह सौ इकतीस पाओगे। और मेरे देवताओं हजार लगाया तेरह सौ इकतीस, चार हजार लगा रहा हूं, तो चार का यहां गुणा कर लो, चार चार ते बारह हासिल एक, बारह एक तेरह, चार एक पांच, तिरपन सौ चौबीस is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर तिरपन सौ चौबीस आएगा, तिरपन सौ चौबीस। चलिए प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए दोस्तों।
कहता है ऋतिक एक मेज को साढ़े सैंतीस परसेंट के लाभ पर बेचता है। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत कराया है, बहुत कराया है। आपको बता दें, इसे 5 स्टार लगा लो। आप मेरे से कहीं का भी प्रॉफिट लॉस पढ़ना, जो मैं हाईटेक बताऊंगा मैं उसी से ही कराऊंगा। ये क्वेश्चन हर एक बच्चे को आना चाहिए, नहीं आता तो समझो तैयारी छोड़ दो। मैं तो ये कहूंगा। सर ऐसा क्यों करो? हाँ मेरे भाई, एसएससी में कम से कम 100 बार ऐसे क्वेश्चन आए, railway में कम से कम 30 से 40 बार ऐसे क्वेश्चन आए। क्या होता है उसे समझो। जैसे हम कोई बिजनेस कर रहे हैं, पहले कुछ परसेंट लाभ कमाते हैं, किसी ने ज्ञान दिया कि भैया इतने कम में लाते तो इतना ज्यादा ज्ञान मतलब लाभ कमाते, ऐसा क्वेश्चन है। शॉर्टकट बताएंगे, बाकी लॉन्ग कट स्वयं जिम्मेदार हो, जूझो जाकर किताबें खोलो, वहां पर भी हमने ऐसे ही पढ़ा है। ऋतिक एक मेज को साढ़े सैंतीस परसेंट लाभ पर बेचता है, यानी पहले मैं कोई बिजनेस कर रहा था, मैं यानी Prakash sir कानपुर वाले साढ़े सैंतीस परसेंट लाभ कमाते थे, बड़ा अच्छा खासा बिजनेस चल रहा था। आप आए मेरे पास, कहते हैं सर जो आप सामान लाते हैं हम आपको साढ़े बारह परसेंट कम में खरीद दिलवा देंगे। तो साढ़े बारह परसेंट कम में, तो मुझे लगा साढ़े बारह परसेंट रुपया अब मैं कमाऊंगा। भाई कोई चीज है अगर मैं साढ़े बारह परसेंट कम में ला रहा हूं तो मुझे तो लाभ हो रहा है। मान लो 100 की चीज मैं 90 में ला रहा हूं तो मुझे तो लाभ हो रहा है ना। लेकिन और इसे 330 रुपए कम में बेच रहा हूं, अब ये मुझे घाटा हो रहा है। अब मान लो कोई चीज मैं ला रहा हूं तो सस्ते में ला रहा हूं और उसमें कम में बेच रहा हूं, तो इसका मतलब मुझे घाटा हो रहा है। तो मेरी जेब से 330 रुपया निकल गया। ऐसा करने से मुझे सिर्फ दस परसेंट का लाभ हुआ, दस परसेंट का लाभ हुआ। ये मतलब अब बिजनेस में, तो बिजनेस में मेरे साथ हो गया खेला। सर खेला कैसे? पहले मैं ये कमाता था, अब मैं ये कमा रहा हूं। आपके प्रचंड ज्ञान से मुझे साढ़े सत्ताईस परसेंट का लॉस हो गया। तो ये जो पूरा खेला है वो साढ़े सत्ताईस परसेंट लॉस की ओर जाएगा। और याद करो हमने पचासों बार बताया है, पचासों बार क्या, कम से कम तीन चार सौ बार, क्योंकि बहुत सी किताबों का पढ़ाया हुआ है। इसका ये हमेशा परसेंटेज निकाल लो, 10 से भाग दे दो और क्या। तो ये हमें 1.25 परसेंटेज एक्स्ट्रा, बस इसको कैलकुलेट कर लो, लाइव झिंगा लाला 330 इधर आएगा।
सत्ताईस पॉइंट पांच, साढ़े बारह, चालीस, एक इकतालीस, इकतालीस पॉइंट टू फाइव परसेंट। देवताओं मेरी बात को सुनना, इससे ये पूरा का पूरा आठ बार में जाएगा। एक परसेंट बराबर आठ के तो हंड्रेड परसेंट आठ सौ के, यानी मेरा प्रिंसिपल आठ सौ रुपया है और हजार रुपए मेज का क्रय मूल्य हजार रुपए से कितना प्रतिशत कम है, तो हजार रुपए से ये दो सौ रुपया कम है, पर ये हजार रुपए से देखेंगे यानी बीस परसेंट कम है। बढ़िया question, one of the best question. अगर आप इसको जर्नल मेथड से करोगे, फुल्ली कैलकुलेटिव क्वेश्चन, ठोको लाइक ठोको। जिसको लगता है कि ये तरीका सर हम आपका नहीं समझेंगे, देखो ये प्रैक्टिस करा रहे हैं। अगर आपने यूथ की कोई भी किताब पढ़ी होगी या किरण railway की किताब हमसे पढ़ी होगी या यूथ एसएससी की किताब पढ़ी होगी या r s aggarwal की किताब पढ़ा होगा, ठीक है, और या बहुत सारी और किताब जिनका हमने प्रॉफिट लॉस पढ़ाया है, सब जगह ऐसे ही पढ़ाया है, ठीक है, सब जगह कहीं बदलाव किया ही नहीं। घटना चक्र का भी प्रॉफिट लॉस पढ़ाया है, railway का, उसका भी, सब जगह हमने ऐसे ही किया है और इसको सीखना चाहिए। वहां कई बेसिक से भी करा है, बेसिक से आप लोग कर लेना, ये मैं ऐसे ही करता हूं, ठीक है। अब इसका आपका जो जर्नल करो सर हमें समझ में नहीं आ रहा, ये उन्हीं को समझ में आएगा जो मुझसे पहले पढ़े हैं, बाकी अपने जर्नल मेथड से करते रहो। हाँ, मैं उस पर बदलाव नहीं करना चाहूंगा। एक निश्चित काम को एक पंद्रह दिन में कर लेता है, वाह, मतलब एक किसी काम को पंद्रह दिन में कर लेता है। टाइम एंड वर्क के भी कई सारे क्वेश्चन आए हैं। बी उसी काम को एक तिहाई दस दिन में, यानी एक बटा तीन दस दिन में, अरे काम पूरा करो तो बी पूरा काम तीस दिन में करता है। भाई एक बटा तीन काम दस दिन में करता है तो पूरा काम तीस दिन में। और ए और बी एक साथ छह दिन तक काम करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये, क्योंकि बाद में कहीं सी को शामिल कर रहे हैं। देखो इसका एलसीएम तीस ले लो अभी तो, और ये दो और एक एफिशिएंसी रख लो। कहता है टोटल लड्डू हमारे पास टोटल वर्क तीस। कहता है ए और बी एक साथ छह दिनों तक काम करते हैं, एक दिन में तीन लड्डू बनाते हैं, छह दिन में अट्ठारह लड्डू बनाएंगे तो बारह लड्डू बचे। फिर एक काम छोड़ देता है, बी सी के साथ मिलकर आठ दिन में पूरा करता है। तो देखा यह जाए, देखा यह जाए कि जो बारह लड्डू हैं बी सी के साथ मिलकर आठ दिन में बारह काम आठ दिन में। तो काम टोटल तीस है, तो तीस काम कितने दिन में? तो ये समाज मुझसे कहता है, ये समाज कहता है कि अगर सर छह काम करेंगे तो चार दिन में, छह पंचे तीस, तो यहां पर चार पंजे बीस, यानी बीस दिन में हो जाएगा। यानी बी और सी मिलकर पूरा काम बीस दिन में कर सकते, बी और सी बीस दिन में कर सकते। तो हमसे कहता है मूल काम को ए और सी मिलकर कितने दिन में करेंगे। फिर से अब ये ए और बी ऐसे लगा लो, ए पंद्रह दिन में करता है, बी तीस दिन में करता है, एलसीएम साठ ले लो, यहां क्षमता तीन, यहां चार और यहां दो आ जाएगी। बढ़िया क्वेश्चन है, डबल कोडेड क्वेश्चन बोलते हैं इसे। ए और सी मिलकर, ए एक दिन में चार लड्डू बनाता है और सी एक लड्डू, क्योंकि बी तो दो बना रहा है ना, चार एक पांच, एक दिन में पांच लड्डू टोटल बनाने साठ, साठ बटा पांच बारह। सेम पैटर्न के क्वेश्चन दिल्ली कांस्टेबल में आए थे, इन्हें डबल कोडेड क्वेश्चन बोलते हैं। मतलब पहले एक बार करवाता है, फिर उसके बाद फिर से एक और बार क्वेश्चन को सॉल्व कराता है। दिल्ली कांस्टेबल के क्वेश्चन जब हमने कराए थे तो ऐसे ही थे, इसीलिए मैंने कहा कि ये सेट अच्छा है। ठीक है, तो दिल्ली कांस्टेबल के क्वेश्चन, ठीक है, समझ गए। अब जो बचे हैं वो भी करा ले, बढ़िया बढ़िया सेट है। तो ये बढ़िया क्वेश्चन है, दिल्ली कांस्टेबल में ऐसे क्वेश्चन आए, हमने कई बार पढ़ाया हुआ है, जो हमारे स्पेशल लेक्चर है उनमें ऐसे क्वेश्चन हमने कराए हैं, इसीलिए डबल कोडेड क्वेश्चन बोलते हैं। किसी वस्तु को दो सौ बाईस में बेचकर प्रॉफिट लॉस सस्ता वाला है, कहता है अड़तालीस की हानि होती है तो इसमें अड़तालीस जोड़ दो, चार आठ यानी दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर की चीज दो सौ बाईस में बेचोगे, अड़तालीस रुपए घर से जाएंगे, अंतर अड़तालीस। पर किस पे जा रहा है? दो सौ सत्तर पे जा रहा है, गुणे सौ। काटो पीटो, पहले तीन से काटो, तीन से बारह बार में, तीन से नब्बे बार में, जीरो से जीरो गया, नहीं तीन से चार बार, तीन से चार बार, तीन से नब्बे बार, चार नहीं सोलह बार में, सोलह। क्या हो रहा है दया मुझे, क्या हो रहा है? एक सौ साठ बटा नौ, एक सौ साठ बटा नौ को हम लोग ये लिख सकते हैं सत्रह सही सात बटा नौ, मुद्दा खत्म। ठोको लाइक ठोको। अरे एक सौ तिरपन और सात एक सौ साठ होता है, इसलिए ये, ये फर्जी क्वेश्चन। रवि के पास पंद्रह सौ तीस अंडे जबकि विनीता के पास तेईस सौ अस्सी है, जिन्होंने कार्टन में रखना है, इनका एचसीएफ लिया जाता है। बहुत फर्जी क्वेश्चन है। पंद्रह सौ तीस और तेईस सौ अस्सी इनका एचसीएफ लेना है। साफ साफ दिख रहा है कि ये एक सौ सत्तर, सत्रह का, सत्रह के पहाड़े में आता है, एक सौ सत्तर गुणे नौ, साफ साफ दिख रहा है। आपको नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, मुझे दिख रहा है। अरे बोलो हाँ कि सर हमें भी दिख रहा है। कोई है इस समाज में?
और सत्रह चौको अड़सठ, सत्रह सौ और छह सौ अस्सी, सत्रह मतलब एक सौ सत्तर गुणे चौदह, ये दिख रहा है, यानी इनका एचसीएफ एक सौ सत्तर होगा। मुद्दा खत्म, सिंपल सा क्वेश्चन है। एक सत्तर गुणे नौ, एक सत्तर गुणे चौदह, नौ चौदह का एचसीएफ वन होता है, इसलिए एक सौ सत्तर इसका एचसीएफ होगा। आओ जयकार में आपको बता दें, अभी तक मैं पैंतीस क्वेश्चन करा चुका हूं। पेपर में पैंतीस मैथ के होते हैं, यानी कई सारे क्वेश्चन जो रीजनिंग के हैं उन्हें भी हमने इसमें शामिल किए हैं। पैंतीस करा चुका हूं, ये छत्तीसवां क्वेश्चन है, ठीक है। छत्तीस सौ अस्सी की राशि साढ़े बारह परसेंट वार्षिक दर से छह वर्षों में निवेश किए गए, तो होने वाला मिश्र धन बताइए। देखो छत्तीस सौ अस्सी एज ए हंड्रेड परसेंट होगा, यानी ये हमारा प्रिंसिपल होगा। साढ़े बारह परसेंट एक साल का तो छह साल का, बारह पंचे साठ, बरछंग बहत्तर तीन पचहत्तर, पचहत्तर परसेंट इंटरेस्ट होगा, यानी एक सौ पचहत्तर परसेंट की वैल्यू चाहिए। दोस्तों पच्चीस से ये चार बार में, पच्चीस से ये सात बार में, चार से ये नौ सौ बीस बार में, नौ सौ बीस गुणे सात, सात दूनी चौदह एक हासिल, नौ सत्ते तिरसठ एक चौसठ, चौसठ सौ चालीस इज द राइट आंसर। कोको फर्जी क्वेश्चन। सात इक्कीस दो तेईस, तेईस बटा तीन, पांच को बीस, तीन तेईस, तेईस बटा चार, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस बटा दो, चौबीस तीन सत्ताईस बटा चार। कुछ कट रहा है? मुझे तो नहीं लग रहा। ऐसे ही ये बारह ये आठ, चौबीस एलसीएम में लो, तेईस गुणे तेईस, पांच सौ उनतीस गुणे दो, अट्ठावन दस, मतलब समझ गए ना। यहां तीन का यानी इक्यासी गुणे उन्नीस, नौ उन्नीस अट्ठे कितना होता है, एक सौ नब्बे में अड़तीस घटा दो, एक सौ बावन होता है, ठीक है, एक सौ बावन और एक एक सौ तिरपन, ठीक है। बस जोड़ो मेरे भाई, भाग दो, नौ आठ सत्रह हासिल एक, पांच तीन आठ एक नौ, दस पंद्रह एक छब्बीस, छब्बीस सौ सत्तानवे बटा चौदह, चौबीस, यही आएगा, सौ के ऊपर है ये आएगा, एक सौ आठ सही ये आएगा मेरे भाई, कर लेना मेरे भाई, अब इतना भाग दे लेना, क्या चाहते हो एक मासूम से बच्चे से। देखो चौबीस फिलहाल दो सौ चालीस बार, तो दो सौ चालीस तो दस तो हो गया, अब ये बचा कितना, दस हो गया, दो सौ चालीस, अब ये दो सौ सत्तानवे बचा, नहीं दो सौ चालीस है ना, दो चार दो, दो गड़बड़ कर दिया क्या, दो नौ सात, नहीं गड़बड़ हो गया, कहीं कैलकुलेशन गड़बड़ है। तेईस गुणे तेईस पाँच सौ उनतीस ही होता है ना मेरे भाई। हाँ आठ त्रिक आठ चार तीन बारह चौबीस, ठीक, पाँच सौ उनतीस का डबल दस सौ अट्ठावन ही होता, ठीक है। ये हो गया सत्ताईस इक्यासी और उन्नीस नौ हासिल एक, एक सौ बावन एक, एक सौ तिरपन ही, जोड़ने में गड़बड़ हुआ क्या? आठ नौ सत्रह हासिल एक, पाँच तीन आठ एक, अच्छा दस पंद्रह पच्चीस होता है। ओके ओके, यहाँ छब्बीस सौ सत्तानवे लिख दिया था, क्षमा प्रार्थी, ठीक है। देखिए मैंने आंसर भले घोषित कर दिया था क्योंकि वो तो हमने सामने दिख रहा है, पर मैंने हार नहीं मानी थी, ये आपने एक चीज देखा होगा, ठीक है। कह दो सर हाँ आपने बस मार के भाग गए। चौबीस से ये दस बार में गया वन नाइन्टी सेवन, चौबीस छक्का एक सौ चवालीस और फिर अड़तालीस जोड़ दो तो चवालीस और अड़तालीस, हाँ एक सौ आठ यही है, ठीक है। अरे मैंने अपनी गलती स्वयं सॉल्व की, मैंने पीछे पलट के नहीं देखा जो कल को कह दो सर why this Kolaveri, ठीक है। पूरा ईमानदारी से सॉल्व करता हुआ मासूम सा टीचर मैं, यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। यहां मैंने पच्चीस की जगह छब्बीस कर दिया था जोड़ने में, मैंने पूरी कैलकुलेशन को दोबारा किया, समझ गए ना। आज जो कल को कह दो why this Kolaveri. Sachin और सहवाग के पास नौ सौ पचास रुपया, वाह, सचिन और सहवाग के पास बहुत पैसा है, नौ सौ पचास रुपया। बढ़िया क्वेश्चन ये कहते हैं, सहवाग से ढाई सौ लेने पर सचिन के पास उतनी ही राशि होगी जितनी सहवाग के पास पहले थी। देख रहे हो, देखो सचिन के पास एक्स मान लिया, सहवाग के पास वाई मान लिया। पहले बात तो सुनो, सहवाग से ढाई सौ रुपए लेने पर, तो सचिन के पास पहले एक्स था और सहवाग से ढाई सौ ले लिया, तो अब सचिन के पास इतना, सहवाग से ढाई सौ लेने पर सचिन के पास उतनी ही राशि होगी जितनी सहवाग के पास पहले थी। सहवाग के पास पहले तो वाई थी ना। देवताओं सीखो मगर प्यार से, यानी y minus x बराबर ढाई सौ। सहवाग के पास पैसा ज्यादा है, ये ध्यान रखना।
और सचिन और सहवाग साढ़े नौ सौ रुपया, यानी y plus x साढ़े नौ सौ, टू वाई बराबर बारह सौ, यानी y बराबर छह सौ, तो x बराबर साढ़े तीन सौ। हमसे कहता है उन राशियों का अनुपात बताओ सहवाग और सचिन। सहवाग के पास तो 600 है और सचिन के पास साढ़े तीन सौ। पचास से भाग दोगे बारह बार सात बार, बारह और सात इज द राइट आंसर। कैसा लग रहा है ये क्वेश्चन? अब देखो नियम तो पचासों होते हैं, आप कोई नियम में ना जाओ। पांच एक छह, पांच एक छह, छह बटा पांच, तो ये पांच बटा छह आ गया। छह पांच ग्यारह, तो गे-, ए, छह ऊपर जाएगा, ग्यारह यहां आएगा, ग्यारह एक सत्रह, सत्रह बटा ग्यारह ये हो गया। डिवीजन में भी सत्रह बटा ग्यारह हो गया, बराबर एक्स बाई टू, यानी ये एक बराबर एक, ए, एक्स बाई टू, एक्स बराबर दो। दुनिया भर के काले जादू इसमें सिखाए जाते हैं, कोई जरूरत नहीं, आप ऐसे कर लो स्पीड से, ठीक है। चलिए अंतिम क्वेश्चन, कुल मिलाकर 40 क्वेश्चन हमने इसके कराए हैं, ध्यान रखना। पेपर में मैथ आती है 35, 40 क्वेश्चन करा रहा हूं, कल को ये ना कहना सर why this. ये क्वेश्चन, आ, सेम पैटर्न का क्वेश्चन, इससे पहले वाला सेट 17 जून का शिफ्ट नंबर 2 में भी ऐसा ही क्वेश्चन है और इसमें भी ऐसा ही है। कहता है निम्नलिखित पाई चार्ट पर एक पार्टी के व्यय के बटन इतना है। कहता है नीला हिस्सा सजावट पर, नीला हिस्सा सजावट, अरे पहले ये देखो यहां क्या चाहिए, सजावट और डीजे। सजावट पे नीला हिस्सा है और हरा हिस्सा डीजे पर, बस यही चाहिए। ये 19% लिखा हुआ है दया, ये 6% लिखा हुआ है। टोटल 100% की वैल्यू हमका दी गई है 32,700 और हमका चाहिए 25% की वैल्यू। मुद्दा खत्म। किसकी वैल्यू चाहिए? 25% की। आप खुद बताओ कैसे निकालोगे, 4 से भाग, 4 से भाग, आठ चौका बत्तीस, आठ सात सौ बटा चार, एक सौ पचहत्तर ही होता है। तो ये प्यारे दोस्तों सेट सॉल्व हो गया। आप जरूर बताइएगा किस लेवल का ये पेपर था।